तहानी सीख जो जीवन बदल दे एक राजा था जिसका नाम रामधन था उनके जीवन में सभी सुख थे राजय का काम काज भी एशो आराम से चल रहे था राजा के नैतिक गुनों के कारण प्रजा भी बहुत प्रसंद थी और जिस राजय में प्रजा खुश रहती है वहां की आर्थिक व्यवस्था भी दुरुस्त होती है इस प्रकार हर क्षेत्र में राजय का प्रवाह अच्छा था इतने सुखों के बाद भी राजा दुखी था क्यूंकि उसकी कोई संतान नहीं थी यह गम राजा को अंदर ही अंदर सताता रहता था प्रजा को भी इस बात का बह दूम रही थी समय बित्ता जा रहा था राज कुमार का नाम नंदन सिंग रखा गया पूजा पाठ एवं इंतजार के बाद राजा को संतान प्राप्त हुई थी इसलिए उसे बड़े लार प्यार से रखा जाता था लेकिन अती किसी बात की अच्छी नहीं होती अधिक लार नंदन बहुत ज़्यादा जिद्दी हो गया था उसके मन में अहनकार आ गया था वो चाहता था कि प्रजा सदैव उसकी जय जय कार करें उसकी प्रशंसा करें उसकी बात ना सुनने पर वो कोला हल मचा देता था बैचारे सैनिकों को तो वो पैर की जुती ही समझता था आय दिन उसका प्रकोक प्रजा पर उतरने लगा था, वो खुद को भगवान के समान पूझता देखना चाहता था, आयो तो बहुत कम थी लेकिन हम कई गुना बढ़ चुका था। नंदन के इस व्यवहार से सभी बहुत दुखी थे, प्रजा आये दिन दर्बार में नंदन की शिकायत लेकर आती थी जिसके कारण राजा का सिरलजजा से जुब जाता था, ये एक गंभीर विशय बन चुका था। एक दिन राजा ने सभी खास दर्बारियों एवं मंत्रियों की सभा बुलवाए और उनसे अपने दिल की बात कही कि वे राजकुमार के इस व्यवहार से अत्यंद दुखी हैं। दर्शन एवं सामान्य जीवन के अनुभव की जरूरत हैं। आप उन्हें गुरु राधा गुप्त के आश्रम भेज दीजिये सुना हैं। वहां से जानवर भी इनसान बनकर निकलता हैं। ये बात राजा को पसंद आई और उसने नंदन को गुरु जी के आश्रम अगले दिन राजा अपने पुत्र के साथ गुरु जी के आश्रम पहुँचे। राजा ने गुरु राधा गुप्त के साथ अकेले में बात की और नंदन के विशय में सारी बाते कही। गुरु जी ने राजा को आश्रम में चोड़ कर राज महल लोट गए। अगले दिन सुबख गुरु के खास चेले द्वारा नंदन को भिक्षा मानकर खाने को कहा गया जिसे सुनकर नंदन ने साफ इंकार कर दिया चेले ने उसे कह दिया कि अगर पेक भरना है तो भिक्षा मानगनी होगी और भिक्षा का समय शाम तक ही है अन्य था भूखा रहन पढ़ेगा नंदन ने अपनी अकर में चेले की बात नहीं मानी और शाम होते होते उसे भूख लगने लगी लेकिन उसे खाने को नहीं मिला दूसरे दिन उसने भिक्षा मांगना शुरू किया शुरुवात में उसके बोल के कारण उसे कोई भिक्षा नहीं देता था लेकिन ग व्यवहार में बहुत से परिवर्तनाए इसी तरह गुरुकुल के सभी नियमों ने राजकुमार में बहुत से परिवर्तन किये जिसे राधा गुप्त जी भी समझ रहे थे एक दिन राधा गुप्त जी ने नंदन को अपने साथ सुबह सवेरे से पर चलने कहा दोनों से पर न शा, मैं उप्योग करना आना चाहिए, दोनों चलते चलते एक सुन्दर, बाग में पहाँच गए, जहां बहुत सुन्दर सुन्दर फूल थे जिन से, बाग महक रहा था, गुरु जी ने नंदन को बाग से पूजा के, लिए गुलाब के फूल तोड़ने कहा, नंदन जट से स गुलाब सुन्ध ने दिया, और कहा बताओ कैसा लगता है, नंदन ने गुलाब सुन्धा और गुलाब की बहुत तारीफ की, फिर गुरु जी उसे नीम के पत्ते चक कर उसके बारे में कहने को कहा, जैसे ही नंदन ने नीम के पत्ते खाए, उसका मूल करवा हो गया और उस उसने गुरु जी से हंसने का कारल पूछा तब गुरु जी ने उससे कहा कि जब तुमने गुलाब का फुल सुनगा तो तुम्हें उसकी खुश्बू बहुत अच्छी लगी और तुमने उसकी तारीफ की लेकिन जब तुमने नीम की पत्या खाई तो तुम्हें वो करवी अगर तुम उनके साथ दुर्व्य वहार करोगे और उनसे प्रशंसा की उम्मीद करोगे तो वे ये कभी दिल से नहीं कर पाएंगे, इस प्रकार जहां गुन होते हैं वहां प्रशंसा होती हैं। नंदन को सभी बाते विस्तार से समझ आ जाती हैं और वो अपने महल लोट जाता हैं। नंदन में बहुत परिवर्तन आता हैं और वो बाद में एक सफल राजा बनता हैं। तहानी की शिक्षा, गुरू की सीखने नंदन का जीवन ही बदर दिया वो एक प्रूर राज गुमार से एक न्याय प्रिय दयालू राजा बन गया। इस कहानी से हमें यही शिक्षा मिलती हैं कि हमें गुन होंगे तो लोग हमें हमेशा पसंद करेंगे लेकिन अगर हम अव